आसका फोर्थ लेसन कौन? इसके कोशन आंसर्स, मीनिंग, भाष्षा की बात पुरा देखेंगे क्या है कौन? कौन मतलब क्या है? हूँ, यवरू तो बच्चों के मन में क्या-क्या भावना है, क्या-क्या कोशन्स आ रहे हैं वही सारे कोशन्स ही ये लेसन है मीनिंग, कथी शब्द और उनके अर्थ चांद, चांद अंटे चंद्रुडू, मून रात, रात्री, नाई दिशा, दिशा अंटे दिक्कू, डेरेक्षन सूरज, सूर्योडू, सन चमकाना, प्रकासवंतम चे यूटा, टू, स्पार्कल बादल, मेघं, क्लोड इंद्रधानुष, इंद्रधानसू, रेन्बो कौन, यवरू, हू, प्रश्ण, प्रश्ण, कुष्ण बहाना, प्रवाहिंपचे यूटा, टू, फ्लो, हर्याली, पच्च दनम, ग्रीनरी फैलाना, व्यापिंपचे यूटा, टू, स्प्रेड मुस्काना, चिरनवु नवुटा, टू, स्माइल निर्मल, स्वच्चमाईना, प्यूर, प्यास, दप्पिका जरना, ये वाटरफॉल, परवत, कोंडा, भुझाना, तेलिये चप्पुटा नेक्स्ट, सोचो, बोलो, अन्टे आलोचिंचंडी, चप्पंडी चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहा है अन्टे इपड़ इव चित्रम जूस्तु नाँगा दा, इव चित्रम लेवियों गन बिश्तु नाई चित्र में एक लड़का और एक लड़की दिखाई दे रहे हैं दाहिनी ओर के चित्र में कुछ पेड, पक्षी, पर्वत और इंद्रधनों दिखाई दे रहे हैं दाहिनी ओर नंटे लेप्ट साइड, लेप्ट साइड को दाहिनी ओर कहते हैं बाई ओर के चित्र में सूरज, पेड, पक्षी, पर्वत, जरना, बादल, आदली दिखाई दे रहें वे क्या कर रहे हैं? अज चित्रम लवी पुर मना चूसेंगा दा, अलें जेस्तुन नारू वे दोनों प्रकृती के बारे में जानना चाहते हैं वे दोनों धर्ती पर खड़े होकर, मन में तरहा तरहा के संधे हैं, वे भूमे में दा निल्चोनी, मन स्लोटी फ्रेंट डेफ्रेंट संधे हालानी वेक्त परस्तुनारू वे क्या सोच रहे होंगे? वले मालो चिस्तुन तारू? इसमानों उहिंच कोंद आया ले? वे प्रकृती के बारे में सोच रहे होंगे? वालो नेचर गुरिंचे आलो चिस्तुनारे मों लड़के ने बीना सूरज के बारे में और इंद्र धन्ष के बारे में सोच रहा होगा? अब्बाई सूरिर लेक पोते जग मोह स्रुष्टी एला उन्टुन दो और अलो चिस्तुनारो और लड़की सूरज सहीं प्रकुर्ती के बारे में सोच रही है और अमाई सूरिर तो पाटो नेचर एटला उन्टुन दा अनि दानी गुरिंचे आलो चिस्तुन दी कभी का नाम बाल स्वरु प्राही जीवन काल जन्म 1936 रचनाय सूरज का रत आधी पुरसकार कई बाल साहीत या पुरसकार सुनो पोलो पाट में दिये गए चित्रों के बारे में बाचित कीजिए चित्र में लड़का लड़की प्रकुर्ती में मिलने वाले सूरज चान पाहाड पेट नदी फूल जरना पक्षी आधी विश्यों के बारे में बाचित कर रहे होंगे क्या क्या बात कर रहे हैं? उल दोनो सूर्य गुरिंची, चंद्रुडू, पाहाड, पेड, चेटलू, नदुलू, पूवूलू, वाटरफॉल, बर्ड्स, अन्नी विश्यों के द्वारा ही जरन जीवन सुक से रहता है वेवसाई के लिए ये नदियां बहुत उप्योग है नदियों से मन के चाला लाबाले हुनने रिवर वाला मन अंदर की दाहम तिरुतुंदी निर्मन पवित्र नदियों ना होने से अट पवित्र मैन नदी लेका पोते मन अंदर की दाहम यावर तिरुस्त नदी प्रकुर्ति की सोंदर ही बढ़ाते हैं नदी वलना प्रकुर्ति अंदालाने दी पिरुतुंदी नदियों के द्वारा ही नदुले वलने जनाल अंदर की तागडाने की उनड़ाने की वाटराने दी लभिस्तुंदी व्यावसायूं को समकूडा नीलू चाला अवस्सरमू पढ़ो कविता में तुम्हें कौनसी पंक्तियां अच्छी लगी पढ़ कर सुनाओ इपर मना पोयम चूसांगा दा मना पोयम लो में को ये लैन एक को नच्चिन दो वो लैन को लिखना है कविता में मुझे सभी पंक्तियां अच्छी लगी पोयम लो नको अन्नी लैन सु बागा नच्चाई सभी पंक्तियां प्रकुर्ती में मिलने वाले चीजरों के बारे में बनन किया गया है पढ़ो का सेकेंड आ नीचे दिये गए शब्द कविता में ढूंड कर रेखांकित करो इपडिकर वर्ड सिच्चार गदा, चान, सूरच, नदियां ए सब को हमको पोयम में देखना है और उसको वहां आइडेंटिफाई करके अंडालेन करना है चांद, अगर ना होता चांद, इस लेंड चांदा नदियों नदियों सूरज, अगर ना होता सूरज, किधर है सूरज, इधर नदियां, अगर ना होती निर्मल नदियां, तो नदियां किधर है, इधर प्याज, जग की प्याज भुझाता कौन? तो यहाँ प्याज इधार है पर्वत, अगर ना होते पर्वत तो इस लैन में पर्वत की इधारे देख के इडेंटिफाई करना है बाकी सब भी ऐसा ही करना है लिखो नीचे दिये गए प्रश्णों के उत्तर लिखो चान, सूरज, नदी इन सब में कुछ विशेश गुन है हम सब में भी कई गुन है जैसे की महनती, विनोदी, गमभीर, आदि इसी तरह के अपने पांच गुनों के बारे में लिखी है आण्टे कोशन एन जप्तिनार आण्टे इपड अन्देडलो येदो उकटी विशेश महैन, गुना मने दू उन्टूंदि यळा आण्टे कोंत मन्दी चाला तरू कोंत मन्देमो चाला ज्वायफूल गा उन्टारू माट्लार तरू कौन्त मन्दी चला गंभी रंगा उन्टारो लग कौन्त मन्दी लो कौन्झी कौन्झी विशेशन मन गुनालो उन्टाई अधि मीलो एलांटी गुनालो नाई अविराय मन जबत नारो वतारा इसमें सच चरित्रो धारियो साहा सिम्मा धारियो दया करुना इवन गुनालो नाई पेडो से हमें क्या लाब है चटल वाला मन की येम लाबा लोनाई पेडो से लाब पेडो से हमें फल फुल मिलते है चटल तोटे मन की काईलो पनलो पूलो अन्नी लभी स्ताई हमें चाया भी मिलती है, मनको चटलो नीडन गुडा इस्तुंदी पेडों के पत्तों से जानवरों को चारा मिलती चारा आटे वालो पशूलितीने आहरप जोगेड़ी औनी नाना राकाले अन्नी कलपे सी चारा औनी अंटारो पेड दूशी धावा लेकर जीवों को प्राणवायू देती है प्राणवायू आटे ऑक्सीजन, दूशी धावा आटे कारबन डेक्सट चेटलें जेस्ते कारबन डेक्सट देसको नी मनको ऑक्सीजन इस्तुंदी पेडों से परियावरन का संतुलन होता है पेड़ों के द्वारा बीमारियों का इलाज होता है चटल वाला चुटनडी, चटल मंदो तोटी, चाला रोगालों को निवा नजर गुतुंदी पेड़ों से कई सारी दवाईयां बनती है, और शधियां बनती है कविता का सारांस अपने शब्दों में लिखी है कविता का सारांस, कौन कविता के कविसरी बालस्वरु प्राही है इसके रैटर एवरु बालस्वरु प्राही वे इस कविता में प्रकृती, सूरज, चान, नदी, जरना, इंद्रधनोष, पेड, आडी के बारे में वनन किया है वेर कहते हैं, आस्मान में चान ना होता, तो रात में हमें कौन दीशा दिखाएगा एमान अंटु नारंटे, वो कहला, आस्मान में आस्मान में रातर पुटा, स्काइल चंदरु लेकप होते मन की दीशा नी, मन की दारे नी, एवर चुप इस्तारू अगर सूरज ना होगा, तो दिन में सोने सज, रोशनी हमें कौन देता है वकल सूरज लेकप होते, पगल पूटा, मन की इनता वेलतुर यवरिस्तारू प्यास बुझाने वाले निर्मल नदियां ना होते, तो हमारी प्यास कौन बुझाएगा मन दाहम तीर चे रिवर गाने लेकप होते, मन की दाहम वेला तीरे दी, यवर समुद्रम न इननी नील हुने, मन ताग गलू तुना मा नहीं, हमें मीठे जल परवत, हमें मीठे जल वाले जहरना बहाते हैं, पेड़ना होंगे, तो हरियाली कौन फाल आएगा हरियाली आएटे ग्रीनरी, फूल खील-खील कर मुस्काते हैं, आस्मान में बादल के बीना, इंद्रधन उस कैसे रचाएगा अगर हम ना होंगे, तो इन प्रश्णों को कौन पूछेगा, वो कहले में में लेक पोते, इवन नी प्रश्णल येवरड उत्तारू, और ये लेसन का सारांच है शब्द भंडार, जो भीन हैं उन्हें कोष्टक में लिखिये, भीन आंटे अलग, और बन को हमको इस कोष्टक में लिखिना है, चांद, सूरज, तारा, पेड, अलग क्या है? पेड़ अलग है पेड़ इनकंडे चान, सूरज, तारा ये पुरे कहां होते हैं आताश में होते हैं और पेड़ जो है धर्ती पे होता है दूसरा पर्वत जर्णा नदी ताला इसमें अलग कुन से है अलग कुन से है पर्वत अलग है पर्वत क्योंकि जर्णा पानी भाता है नदी ताला पानी होता है पर्वत नहीं अलग है पर्वत बादल, पशू, नव, इंद्रधनुश तो इन से में अलग के पशू पशू अलग है, जो अलग है उसे लिखना है स्रीजनात्मक्ता कविता में चान, सूरज, नादी, परवज, झरना, पेड, इंद्रधनुश आदी के बारे में बताया गया है अब तुम किसान, अध्यापक, डॉक्टर, डाकिया आधी शब्दों के द्वारा कविता को आगे बढ़ाओ कविता को आगे बढ़ाना मतलब अगर दो चानले लिखने के लिए बोल रहा है कैसे लिख सकते हैं हम अगर ना होते किसान, किसान आटे फार्मर किसान नहीं होते, बताओ फसल उगलाता कौन अगर ना होते अध्यापक, अध्यापक आटे टीचर बताओ ग्यान फैलाता कौन अगर ना होते डॉक्टर, डॉक्टर अंटे डॉक्टर, बताओ इलाज कौन करता, इलाज अंटे हमारा ट्रीक्मेंट कौन करता अगर ना होते डाकिया, डाकिया अंटे पोस्टमान, बताओ चिठ्या हमें कौन दे प्रसंसा हमारे जीवन में व्रिक्षों का क्या महतु है? व्रिक्ष हमारे जगत के साथ ही और प्रान दाता है व्रिक्ष और पेड़ पौधे हमारे परम्मित्र है व्रिक्षों के बीना जगत की कलपना हम नहीं कर सकते प्रिक्ष काई प्रकार से हमारी सेवा करते हैं प्रिक्षों की हरियाली हमारे मन को प्रसन्न करती है उनके सीतल च्मार में सुक शांती देती है उनके फल, फूल तथा उनके पत्थे, लकडी अमया spelling mistakes से आया है ये पत्ती नहीं पत्ते होंगे पत्ते ऐसे लिखना पत्ते पत्ते लकडी हमारे लिए बहुत उपयोगी होते है प्रिक्षों से कालगच, दिया सलाई, गोंद, अलग-अलग दवाईयां और तेलों की प्राप्ती होती है क्या-क्या प्रिक्षों से हमको पेपर बनता है, गोंद मिलता है, डिफ्रेंट डिफ्रेंट प्राकार के दवाईयां बनती है, आयल प्राप्त होता है प्रिक्षों से वायू, मंडल, सीतर और सुद्ध बनता है चटल वाले ने वाई मान लामा तो चल लगा उन्टुन्दी और स्वच्छ रता है प्रिक्षों के आकर्षन से वर्षा होती है प्रिक्ष बेडा को सेक कर उपजाओ मिट्टी बनाते हैं प्रिक्ष नहीं बनाते यहां लिखो गया ऐसे बनाते हैं उनकी लकडी इंधन के रूप में काम आती है व्रिक्षा रोपन हमारा एक सामभाजी करता भी है व्रिक्षा रोपन और व्रिक्षों को लगाना वीरो हरिता हारम और प्रोग्राम तोटीच मुकल नात तुना गदा उससी को हिंदी में कहते हैं व्रिक्षा रोपन मुकली नाटडम वन महोट सो मना कर उनका सरक्षन करना चाहिए हम उनकी रक्षा करेंगे तो वे हमारी रक्षा करेंगे मनम चटल निका पाड़ते चटल मना निका पाड़ते रिक्षों के बारे में एक उचित उक्ती है क्या है रिक्षो रच्छती रच्छता हैं मनम चटल ने निकापाड़ते चटल मना निकापाड़ते हैं पर योजना कारिय इंद्र धनुष्ण का चित्रु तारो और बताओ कि हमारे जीवन में रंगों का क्या महातु है इंद्र धनुष्ण की बोमन रोजय यंडी इंका और बताओ कि हमारे जीवन में मना लाइफ लो रंगों का व्यालू ये मुन नहीं हमारे जीवन में रंगों का अत्यन्त महातु है इंद्र धनुष्ण में सात रंग होते हैं इंत्रा धनुष्लो ये रंगुल उंटे, वो है बैंगन, नील, नीलवन, हरा, केसरिया, लाल, पीला, सफेर, काला, संत्रा, गुलाब, भूरा, आदी कुछ रंगों के नाम है वे रंग प्रकुर्ति को सुंदर बना देते हैं, आरंगुल ननेटी प्रकुर्ति नी चाला अंदंगा जैसे सुने, नित्य जीवन में हर एक मनुष्य रंगों का आस्वादन करता है हर एक वेक्ति का एक पसंद रंग होता है, किसी को लाल तो किसी को पीला, हरा उसी प्रकार, उसी प्रकार वहाँ पने नीज जीवन में सम्मध रखता है वहाँ पहनने के वस्तरों के लिए रंग का आकर्ष्य बनता है बच्चे खेलने के लिए खिलोने के लिए अच्छा रंग स्विकार करते हैं पिलालो, बमलो, गोड़ा, मंची, रंगो, कलरफुलो, ना बमलने, इन्च को नटारो अनेक प्रकार के वाहन भी पसंद रंग का स्विकार होता है यहां से हमारे टेस्ट बुक के सारे बिट्स कंप्लीट हो चुके